सोलन में शहरी कांग्रेस की कमान अब अंकुश सूद को दी गई है। इस पद के लिए काफी समय से अटकलें चल रही थीं और कांग्रेस में कुछ समय गुटबाजी भी देखने को मिल रही थी, जिसमें सुक्खू गुट और राजा गुट की दावेदारी जताई जाती थी। लेकिन अब इन दोनों गुटों को दरकिनार करते हुए एक न्यूट्रल कार्यकर्ता को शहरी कांग्रेस की कमान संभाली गई है, जिसके चलते अब पार्टी में खलबली मच गई है और दोनों गुटों में भारी असंतोष देखने को मिल रहा है। नवनियुक्त शहरी कांग्रेस अध्यक्ष अंकुश सूद ने पत्रकार वार्ता कर सभी आला नेताओं का धन्यवाद किया और कहा कि पार्टी अध्यक्ष कुलदीप राठौर ने यह घोषणा की थी कि जो कार्यकर्ता किन्हीं कारणों से पीछे रह गए थे, अब उन्हें तवज्जो दी जाएगी। उन्होंने आज ये सिद्ध कर दिया। यही कारण है कि एक आम कार्यकर्ता को जो पिछले 18 वर्षों से पार्टी के लिए कार्य कर रहा था, उसे शहरी कांग्रेस की कमान सौंपी गई है और उन्होंने कहा कि वे उनकी आकांक्षाओं पर खरा उतरने का पुरजोर प्रयास करेंगे।
पहले अपने हिमाचल प्रदेश के प्रदेश अध्यक्ष श्री कुलदीप सिंह राठौर जी का धन्यवाद करना चाहता हूँ, जिन्होंने एक आम कार्यकर्ता को ये जिम्मेवारी सौंपी है। जैसे ही वो अध्यक्ष बने थे, उन्होंने इस बात को सुनिश्चित किया था कि पार्टी के अंदर बिल्कुल बैकफुट पे जो कार्यकर्ता है, जो ज़मीनी स्तर से जुड़े कार्यकर्ता है, उनको संगठन में मौका दिया जाएगा। और मैं समझता हूँ कि मेरी नियुक्ति उसी के अंतर्गत हुई है। मैं किसी भी राजनीतिक पृष्ठभूमि, पारिवारिक पृष्ठभूमि से नहीं हूँ, एक सामान्य सा कार्यकर्ता था और उन्होंने मेरे ऊपर जो ये विश्वास जताया है, उसके लिए मैं उनका हार्दिक धन्यवाद करता हूँ। और साथ ही साथ हमारे सोलन के विधायक, हिमाचल के पूर्व मंत्री व कर्नल धनीराम शांडिल जी का मैं तहे दिल से धन्यवाद करना चाहूँगा, जो उन्होंने मेरे को इस बात का मौका दिया, शहर में काम करने का मौका दिया, मेरे ऊपर विश्वास जताया। और मैं पूरी कोशिश करूँगा कि जो उम्मीद उनको मुझसे है, मैं उसे पूरा कर सकूँ और कांग्रेस, सिटी कांग्रेस को हर बूथ के ऊपर पूर्णतः मजबूत कर सकूँ। एक आपने आज देखा ही है, सभी जितने भी युवा कांग्रेस हैं, चाहे वो महिला कांग्रेस है, चाहे वो एनएसयूआई है, चाहे वो सीनियर कांग्रेस हैं, आपके सामने यहाँ पर सभी लोग मौजूद हैं। हम सब एक परिवार हैं और मिलकर कांग्रेस पार्टी को मजबूत करेंगे और 2019 के चुनाव में हम 100 परसेंट कांग्रेस की जीत यहाँ पर सुनिश्चित करेंगे।